आप लोगों में से बहुत लोग का कमेंट बार बार ये आ रहा था कि जब भी आप लोग YouTube और Facebook पे मूवीज को अपलोड करते हो तो आपको copyright क्लेम, copyright स्ट्राइक या फिर आपके वीडियोस को ब्लॉक कर दिया जाता है। तो आज के इस वीडियो पे मैं आप लोग को प्रॉपर नौ स्टेप्स बताने वाला हूं, जिसको अगर आप लोग फॉलो करते हो तो आपको कोई भी copyright क्लेम, copyright स्ट्राइक या फिर आपके वीडियोस को ब्लॉक नहीं किया जाएगा। और आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे मैंने एक चैनल ओपन करके रखा है जिन्होंने अपने चैनल के ऊपर सिर्फ और सिर्फ 53 वीडियोस अपलोड करें और इनका सब्सक्राइबर हो चुका है 4.4 मिलियन। और आप लोग यहाँ पे देख सकते हो मूवीज वाले चैनल पे किस तरीके का रीच है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो चार दिन पहले एक वीडियो अपलोड करा, उस पर ट्वेंटी के व्यूज है। उसी तरीके से आप लोग यहाँ पे देख सकते हो दो वीक पहले एक वीडियो अपलोड करा, यहाँ पे आपको पांच लाख पांच हजार व्यूज देखने को मिल जाते हैं। उसी तरीके से दो वीक पहले भी एक वीडियो अपलोड करा जिसपे थ्री पॉइंट टू मिलियन व्यूज हैं। तो देख सकते हो आप लोग मूवीज वाले चैनल पे किस तरीके से रीच है, किस तरीके से ग्रोथ है। और यही नहीं, एग्जांपल के लिए मैं आप लोगों को यहाँ पे एक और चैनल दिखा देता हूँ। यहाँ पे देख सकते हो एसके मूवीज, इन्होंने अपने चैनल के ऊपर सिर्फ और सिर्फ 25 वीडियोस अपलोड करे हैं और इनका सब्सक्राइबर हो चुका है सिक्स पॉइंट फाइव वन के, यानी कि छह लाख इक्यावन हजार। और उसी तरीके से आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, चलते हैं इनके वीडियोस वाले सेक्शन पे, तो देख सकते हो दस दिन पहले एक वीडियो अपलोड करा है, तीन लाख तैंतालीस हजार व्यूज है। उसी तरीके से दस दिन और एक वीडियो अपलोड करा, उस पर चार पॉइंट थ्री मिलियन व्यूज है, यानी कि सप्ताह में सिर्फ और सिर्फ एक वीडियो ये लोग अपलोड कर रहे हैं और लाखों और मिलियंस में व्यूज यहाँ पे ये लोग ले रहे हैं। और बात कर लेते हैं इस टाइप के चैनल की मोनेटाइजेशन की, तो मैं यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ एक चैनल की अर्निंग। यहाँ पे देख सकते हो एसके मूवीज, जो कि चैनल मैंने आप लोगों को अभी दिखाया, वही चैनल यहाँ पे मैंने ओपन कर रखा है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो 25 वीडियोस अपलोड है, छह लाख इक्यावन हजार सब्सक्राइबर इनके चैनल पे है। बात कर लेते हैं इनके एक महीने की अर्निंग की, तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो 11.7 के से लेकर के 187 के तक का इनका एक मंथ का रेवेन्यू जनरेट हो रहा है। तो यहाँ पे ये भी प्रूफ हो गया कि इस तरीके के चैनल 100% मोनेटाइज होते हैं। अब बात कर लेते हैं कि किस तरीके से ये लोग अपने मूवीज को एडिट करते हैं, किस तरीके से अपने चैनल पे अपलोड करते हैं, जिससे इन लोगों को कोई भी copyright क्लेम, copyright स्ट्राइक या फिर इनके वीडियोस को ब्लॉक नहीं किया जाता है। तो बिना स्किप किए इस वीडियो को पूरा देखना, तभी आप लोग को प्रॉपर तरीके से समझ में आएगा। और इस वीडियो का कोई भी पार्ट आप लोगों को अच्छा लगे तो प्लीज इस वीडियो को लाइक जरूर से कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना। तो बिना टाइम वेस्ट किए इस वीडियो पे बने रहो और इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो मूवीज को एडिट करने के लिए मैं आप लोग को प्रॉपर नौ स्टेप्स बताने वाला हूं, जिसको अगर आप लोग फॉलो करते हो तो आप लोग को कोई भी copyright क्लेम, copyright स्ट्राइक या फिर आपके मूवीज को ब्लॉक नहीं किया जाएगा। तो एडिट करने के लिए सबसे पहले आपको अपना काइनमास्टर एप्लीकेशन ओपन कर लेना। ओपन करने के बाद सिंपली आपको यहाँ न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ से रेशियो सेलेक्ट कर लेना है, सोलह रेशियो नाइन ये वाला। सेलेक्ट करने के बाद सिंपली आपको नीचे क्रिएट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही क्रिएट पे क्लिक करोगे आपके सामने आपका गैलरी ओपन हो जाएगा और आपको चले जाना है उसी फोल्डर पे जहां पे आपने अपना मूवी डाउनलोड करके रखा है। और अगर आप लोग को मूवी डाउनलोड करने नहीं आता, कहां से करना नहीं पता, तो मैं आप लोग को प्रॉपर इसी वीडियो पे सारा इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। तो बस आप लोग इस वीडियो को ध्यान से प्रॉपर देखो, तभी आपको समझ में आएगा। तो स्टेप नंबर फर्स्ट, स्टेप नंबर फर्स्ट में सबसे पहले आपको यहाँ से ये बैकग्राउंड ले लेना है व्हाइट कलर वाला। तो यहाँ से मैं इस व्हाइट कलर के बैकग्राउंड को ले लेता हूँ और अगर आप लोग के पास व्हाइट कलर का ये बैकग्राउंड नहीं है तो ये भी मैं आपको बताऊंगा कि कहाँ से आपको इसको डाउनलोड करना है। तो बैकग्राउंड ले लेने के बाद सिंपली आपको ऊपर कोने में ये कट का ऑप्शन दिख रहा है, इस पे आपको क्लिक करना है और आ जाएंगे इस व्हाइट कलर के बैकग्राउंड के स्टार्टिंग पॉइंट से, जहां से हमारा स्टार्ट होता है। आने के बाद अब हम लोग का स्टेप नंबर टू, तो स्टेप नंबर टू पे आपको अपना मूवी यहाँ पे लेना है। तो मूवी को लेने के लिए सिंपली आपको यहाँ लेयर पे क्लिक करना है, उसके बाद यहाँ मीडिया पे क्लिक करना है और जिस भी फोल्डर पे आपने मूवी डाउनलोड कर रखा उस फोल्डर में चले जाना और उस मूवी को सिंपल यहाँ से सेलेक्ट कर देना। जैसे ही सेलेक्ट करोगे देख सकते हो आपका मूवी आपके स्क्रीन पे ये आ चुका है। तो इस मूवी को अपने फुल स्क्रीन में करने के लिए आपको यहाँ पे इस तरीके से स्क्रॉल डाउन करना है। तो आपको एक ऑप्शन यहाँ पे दिख जाएगा, स्प्लिट स्क्रीन पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको ये वाला जो ऑप्शन दिख रहा है फर्स्ट वाला, इस पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करोगे आपका मूवी ये देख सकते हो फुल स्क्रीन पे ये सेट हो चुका है। इतना करने के बाद यहाँ से हमारा सेकेंड स्टेप कंप्लीट हो चुका है। अब हम लोग का जो थर्ड स्टेप है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो मूवी जैसे ही स्टार्ट होता है, शुरू में इसका मूवी को किसने लिखा है, किसने प्रोड्यूस करा है, सबका नाम यहाँ पे आपको शो करता है। तो इस नेम को हम लोग कट करेंगे स्टेप नंबर थ्री में। तो इस तरीके से जहां से भी हमारा मूवी स्टार्ट होता है यहाँ पे आप लोग को चले आना है सिंपल इस तरीके से। आप लोग यहाँ पे देख सकते हो हमारी मूवी यहाँ से स्टार्ट हो रही है। तो हम लोग का ये जो लेफ्ट पार्ट है उसको हम लोग कट करेंगे। तो कट करने के लिए इस तरीके से आपको स्क्रॉल डाउन करना है। तो आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिख जाएगा ट्रिम एंड स्प्लिट, ये वाला, इस पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ बटन दिख जाता है ट्रिम लेफ्ट, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करोगे देख सकते हो आपका ये फालतू पार्ट इधर का कट चुका है। अब हम लोग इस मूवी को लाएंगे इस वीडियो के स्टार्टिंग पॉइंट पे। तो इस तरीके से आपको अपने मूवी को होल्ड करके रखना है, दबा के रखना है और आपको अपने मूवी को इस वीडियो के स्टार्टिंग पॉइंट पर ले जाकर के इस तरीके से रख देना है, जहां से हमारा व्हाइट लेयर स्टार्ट होता है। तो यहाँ पे हमारा हो चुका है थर्ड स्टेप भी कंप्लीट। अब हम लोग का जो फोर्थ स्टेप है, यहाँ पे हम लोग करेंगे एल्गोरिदम को थोड़ा कंफ्यूज, ताकि हम लोग को कोई भी copyright क्लेम स्ट्राइक वगैरह ना आए। तो कंफ्यूज करने के लिए सिंपली आपको इस मूवी के लेयर को सिलेक्ट करना है, इस तरीके से आपको सिलेक्ट करना है और आपको कोई सा भी एक सीन यहाँ से चूज कर लेना है जो कि हम लोग को क्लियरली दिखाई दे। तो यहाँ पे मैं कोई एक अच्छा सा सीन ले लेता हूँ जो, जो कि हम लोग को विजुअल दिखाई दे अच्छे तरीके से। यहाँ पे देख रख, देख सकते हो, यहाँ पे मैंने इस सीन को ले लिया। इतना करने के बाद आपको चले आना है, यहाँ पे एक ऑप्शन आपको दिया हुआ है एडजस्टमेंट, ये वाला, तो इस पे सिंपल आपको क्लिक करना है और यहाँ से हम लोग इसके एडजस्टमेंट को आगे पीछे कर देंगे। तो जैसा कि यहाँ पे आपको ऑप्शन दिख रहा है ब्राइटनेस, तो इसको हम लोग बढ़ा करके इसको थर्टी के आसपास रख लेते हैं। कुछ इस तरीके से आपको इतना ही बढ़ाना घटाना है जिससे कि आपका ये मूवी का जो सीन है वो खराब ना हो, ठीक है। इसलिए मैंने बोला कि आपको एक सीन यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। तो जैसे कि मैंने सेलेक्ट कर रखा है और इस तरीके से मैं इसको घटा बढ़ा के सेट कर रहा हूँ। तो कॉन्ट्रास्ट, कॉन्ट्रास्ट को मैं यहाँ पे थर्टी सिक्स फोर्टी के आसपास इस तरीके से रख लेता हूँ ताकि देखने में हमारा सीन खराब ना हो।
उसी तरीके से आपको यहाँ पे सेचुरेशन का ऑप्शन दिख जाता है, इसको मैं हंड्रेड कर लेता हूँ। वाइब्रेंस को यहाँ पे मैं एटीन टू ट्वेंटी के आसपास रख लेता हूँ, इस तरीके से अठारह से बीस के बीच में। और यहाँ पे आपको ऑप्शन दिख जाता है टेम्परेचर को, तो यहाँ पे मैं इसको माइनस पाँच छः इस तरीके से कर लेता हूँ ताकि हमारा सीन खराब ना हो। और इसी तरीके से हाईलाइट का यहाँ पे बटन है, तो इसको मैं बढ़ा करके थर्टी नाइन फोर्टी के आसपास इस तरीके से मैं कर लेता हूँ, ठीक है। इतना करने के बाद आपका यहाँ से फोर्थ स्टेप भी कंप्लीट हो चुका है और आप लोग यहाँ पे देख सकते हो हमारे मूवी का सीन वगैरह भी खराब नहीं हुआ है। अब हम लोग चलते हैं अपने फिफ्थ स्टेप के ऊपर, पांचवें स्टेप पे। तो यहाँ से हम लोग एक बार बैक करेंगे और आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिख जाता है, ये देख सकते हो मिक्सर का। तो सिंपल आपको यहाँ मिक्सर पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके इसके वॉल्यूम को बढ़ा देना है कुछ इस तरीके से। वॉल्यूम को आपको 150 के आसपास इस तरीके से बढ़ा करके रख लेना है, कुछ इस तरीके से 150 पे मैंने इसको सेट कर लिया। इतना करने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिख जाता है ऑटो वॉल्यूम, ये वाला, इसको सिंपल ऑन कर देना। ऑन करने के बाद आपको यहाँ पे नीचे देख सकते हो एक पिच का ऑप्शन दिया हुआ है, तो सिंपल आपको इसको माइनस वन कर देना है। और यहाँ पे हमारा फिफ्थ स्टेप भी कंप्लीट हो चुका है। ऐसा हम लोग बार बार इसलिए कर रहे हैं ताकि हम लोग YouTube के एल्गोरिदम या फिर फेसबुक के एल्गोरिदम को कंफ्यूज कर पाएं और वो इसका कंटेंट आईडी चेंज हो जाएगा तो वो समझ नहीं पाएगा कि हाँ ये कॉपीराइटेड कंटेंट है या नहीं, और आप लोग को कोई भी copyright क्लेम स्ट्राइक वगैरह नहीं आएगा और आप लोग अपने मूवीज को बहुत ही आसानी से इजिली फेसबुक और यूट्यूब पे अपलोड कर पाओगे, ठीक है। तो यहाँ से हम लोगों ने पांचवें स्टेप को भी कंप्लीट कर लिया। अब हम लोग को आता है स्टेप नंबर सिक्स। तो यहाँ से आप लोग देख सकते हो, थोड़ा सा मैं इसको और आगे बढ़ा लेता हूँ और आप लोग यहाँ पे देख सकते हो हमारा मूवी बिल्कुल ही अच्छे तरीके से, कोई भी सीन वगैरह हम लोग का खराब नहीं हुआ है, बहुत ही अच्छे तरीके से क्लियरली शो हो रहा है, ठीक है। तो अब हम लोग करेंगे इसके मूवी के स्पीड को थोड़ा सा चेंज। तो सिंपल आपको मूवी के लेयर को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद आपको चले आना है यहाँ स्पीड वाले बटन पे। आने के बाद आपको सिंपल इस तरीके से इसको एक पॉइंट आपको बढ़ा देना है, ठीक है। यहाँ पे ध्यान देना, सिर्फ और सिर्फ आपको एक पॉइंट ही बढ़ाना है, अगर ज्यादा बढ़ा दोगे तो मूवी आपका खराब हो जाएगा। तो यहाँ पे हम लोगों ने सिक्स्थ स्टेप को भी कंप्लीट कर लिया। अब हम लोग चलते हैं अपने सेवेंथ स्टेप पे। तो यहाँ पे आप लोग को मूवी में जो भी सॉन्ग्स वगैरह आएगा सिंपली आपको उसको कट कर देना है। तो देख लेते हैं, अगर हम लोग के मूवी में कोई अगर सॉन्ग वगैरह है यहाँ पे तो सिंपल उसको हम लोग यहाँ से खोज करके उसको कट कर लेते हैं। तो देख सकते हो यहाँ पे एक सॉन्ग है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। आ, थोड़ा सा मैं इसको आगे पीछे कर लेता हूँ। देख सकते हो यहाँ पे ये एक सॉन्ग है। तो सिंपली इसको कट करने के लिए आपको चले आना है ये वाले ऑप्शन पे, ट्रिम एंड स्प्लिट, ये वाला, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ स्प्लिट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करोगे देख सकते हो आपका मूवी का पार्ट नीचे दो पार्ट में बढ़ चुका है। और जहाँ पे भी आपका ये गाना खत्म होता है इस तरीके से यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ये गाना यहाँ पे खत्म हो रहा है। जहाँ पे भी खत्म हो रहा है, खत्म होने के बाद आपको फिर से जाना है ट्रिम एंड स्प्लिट पे।
और स्प्लिट पे जाने के बाद आपको ट्रिम लेफ्ट कर देना है ये वाला। जैसे ही करोगे देख सकते हो बीच का पार्ट हमारा यहाँ पे कट हो चुका है। तो सिंपल आपका जो सेकंड वाला पार्ट है इसको इस तरीके से स्लाइड करना है और फर्स्ट वाले के पास ला करके आपको इसको मिला देना है, ठीक है, ताकि हमारा मूवी एक दूसरे से ज्वाइन हो जाए। तो इसी तरीके से आपके मूवी के अंदर जितने भी सॉन्ग्स वगैरह हैं आपको इस तरीके से बढ़ाना है और चेक कर लेना है कि आपके मूवी में जो भी सॉन्ग्स है उसको सारे के सारे को कट कर देना है। अब यहाँ पे आप लोग देख सकते हो आपका मूवी का पार्ट है जो कि ज्यादा बड़ा है, लेकिन आपने जो व्हाइट लेयर लिया है वो छोटा पड़ गया। तो छोटा हो गया तो सिंपली इसको आपको सेलेक्ट करना है इस व्हाइट वाले लेयर को, और आपको चले आना है कोने में देख सकते हो ये थ्री डॉट है, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको सिंपल यहाँ डुप्लीकेट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करोगे देख सकते हो हमारा व्हाइट लेयर बढ़ चुका है और यह हमारा बड़ा हो चुका है। तो इसी तरीके से आपका जितना भी बड़ा मूवी है बार बार इस तरीके से आपको सेलेक्ट करना है, थ्री डॉट पे क्लिक करना और आपको यहाँ डुप्लीकेट कर देना है जब तक कि आपका मूवीज के साइज के इतना आपका व्हाइट बैकग्राउंड नहीं होता। तो बार बार आप लोग इसको इस तरीके से डुप्लीकेट बना लेना, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोगों ने सेवेंथ स्टेप को भी कंप्लीट कर लिया। और अगर आप लोग को नहीं पता कि मूवी को कहाँ से डाउनलोड करना है और इस व्हाइट बैकग्राउंड को कहाँ से डाउनलोड करना है तो इस वीडियो को आप लाइक कर देना और चैनल पे नए हो तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना और उसका स्क्रीनशॉट लेकर के दिए गए इस यूजर नेम इंस्टाग्राम पे मुझे मैसेज कर देना। तो मैं आप लोग को बता दूंगा कि कहां से आपको मूवीज डाउनलोड करना है, किस तरीके से आपको ये व्हाइट बैकग्राउंड डाउनलोड करना है। तो आप लोग बहुत ही इजीली अपने मूवीज को एडिट करके अपने चैनल पे अपलोड कर पाओगे। बस आपको इस वीडियो को लाइक करना है और चैनल को सब्सक्राइब करके उसका स्क्रीनशॉट लेकर के दिए गए इस यूजर नेम इंस्टाग्राम पे आपको मुझे मैसेज कर देना है। तो मैं आपको 24 से 48 घंटे में रिप्लाई कर दूंगा कि कहां से आपको मूवीज डाउनलोड करना है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोगों ने कर लिया था अपना सेवेंथ नम सेवेंथ स्टेप को भी कंप्लीट। अब चलते हैं हम लोग अपने एट्थ स्टेप पे। तो आपको चले आना है इस वीडियो के स्टार्टिंग पॉइंट पे, जहां से हमारी मूवी स्टार्ट होती है। इस तरीके से आपको स्क्रॉल करना है और चले आएंगे अपने स्टार्टिंग पॉइंट पे। यहाँ पे आने के बाद आपको सिंपली इस तरीके से अपने वीडियोस को बढ़ाना है। 10-10 मिनट का बीच में आपको एक एक कट लगा लेना है कुछ इस तरीके से। जैसा कि देख सकते हो मैं अभी इस मूवी के 10वें मिनट पे आ चुका हूँ। इस तरीके से आपको आने के बाद सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ ट्रिम एंड स्प्लिट का ये बटन दिख जाता है, इस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ स्प्लिट पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे देख सकते हो हम लोगों ने एक कट सक्सेसफुली लगा दिया और इसी तरीके से और आपको 10 मिनट आगे बढ़ा लेना है कुछ इस तरीके से। बढ़ाने के बाद आपको सिंपल फिर से यहाँ पे आपको ट्रिम एंड स्प्लिट पे जाना है और आपको यहाँ पे एक कट और लगा लेना है। तो जो कट लगाया हम लोगों का ये वाला पार्ट ये रहा। कट लगा लेने के बाद आपको सिंपली इस तरीके से स्क्रॉल डाउन करना और आपको चले आना यहाँ पे रोटेट एंड मिररिंग वाले ऑप्शन पे। यहाँ पे आने के बाद आपको ये जो फर्स्ट वाला ऑप्शन दिख रहा है ये सिंपल इस पे एक बार आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करोगे देख सकते हो आपका स्क्रीन रोटेट हो चुका है, लेकिन इससे हमारा मूवी कुछ भी खराब नहीं होगा। मैं आपको यहाँ से प्ले करके भी दिखा देता हूँ, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो कोई भी मूवी हमारी खराब नहीं हुई है।
कुछ कहना चाहते हैं?
तो कह दीजिए।
देख सकते हो कोई भी मूवी वगैरह हम लोग खराब नहीं हुआ। तो ये हम लोगों ने इसलिए करा ताकि हम लोग एल्गोरिदम को ज़्यादा से ज़्यादा कंफ्यूज कर पाए और वो हम लोग को Copyright क्लेम स्ट्राइक वगैरह ना दे पाए। तो हर 10-10 मिनट के बाद आपको इसी तरीके से आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है, कट लगाना है। कट लगाने के बाद फिर से आपको अपने वीडियो को आगे बढ़ाना है और हर 10 मिनट के बाद इसको स्प्लिट करना है। स्प्लिट करके आपको अपने इसी तरीके से स्क्रीन को मिरर कर देना है। यहाँ पे आएंगे रोटेट एंड मिररिंग पे और आपको ये फर्स्ट वाला ऑप्शन क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करोगे आपका स्क्रीन देख सकते हो मिरर हो चुका है। तो इसी तरीके से आपको हर 10-10 मिनट के बाद आपको पूरे मूवी पे कट लगा करके अपने स्क्रीन को मिरर कर लेना है। तो यहाँ पे हमारा एट्थ स्टेप भी कंप्लीट हो चुका है। अब हम लोग का जो लास्ट स्टेप बच रहा है, सिंपली आपको आ जाना है इस मूवी के एंड पॉइंट पे, जहाँ पे हमारी मूवी खत्म होती है। इस तरीके से आपको बढ़ाना है और चलते हैं हम लोग इस मूवी के एंड पॉइंट पे। लेकिन यहाँ पे देख सकते हो हमारा व्हाइट बैकग्राउंड अभी भी छोटा पड़ रहा है, तो सिंपली मैं इसको जल्दी से डुप्लीकेट करता हूँ। आपको भी इसी तरीके से डुप्लीकेट करना है। इसी तरीके से मैं इसको जल्दी जल्दी डुप्लीकेट कर लेता हूँ और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो हमारे मूवी का यहाँ पे लास्ट पॉइंट आ चुका है। जैसे ही लास्ट पॉइंट हमारा आ चुका है, देख सकते हो लास्ट पॉइंट में भी आपको इसके नेम्स वगैरह दिखाई दे रहे हैं। जैसे इस मूवी में किस किस लोगों ने काम किया सभी का नेम्स यहाँ पे आपको शो कर रहे हैं। तो इस तरीके से आपको पीछे करना है और जहाँ पे हमारी मूवी का एंड पॉइंट होता है, जैसे कि देख सकते हो यहाँ पे हमारी मूवी खत्म हो जाती है। तो सिंपल आपको यहाँ लेयर पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको ट्रिम एंड स्प्लिट पे जाना है और यहाँ से आपको राइट पार्ट को कट कर देना है। और आपका सिंपली यहाँ पे देखो व्हाइट बैकग्राउंड भी आपका बड़ा है, तो इस तरीके से सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद इसका भी ट्रिम राइट कर देना, जो भी पार्ट यहाँ पे फालतू एक्स्ट्रा बच गया उसको कट कर देंगे। और यहाँ पे हमारी मूवी देख सकते हो बन करके बिल्कुल ही कम्प्लीटली रेडी हो चुका है। अब इसको हम लोगों ने यहाँ पे नाइन्थ स्टेप को भी कंप्लीट कर लिया। अब हम लोग इस मूवी को अपने गैलरी में एक्सपोर्ट करेंगे। तो एक्सपोर्ट करने के लिए आपको यहाँ कोने में ये एरो वाला बटन दिख रहा है, इस पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको इस लाइन को हाई कर लेना है और यहाँ पे आपको 60 एफ पी एस सेलेक्ट करके सेव एज वीडियो पे क्लिक कर देना है। तो हमारा वीडियो गैलरी में सेव होना स्टार्ट हो जाएगा। I hope आपको इस वीडियो से कुछ भी देखने को अच्छा मिला, कुछ सीखने को मिला हो, तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर देना। चैनल पे नए हो तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे।